नमस्कार दोस्तो हमारे यूट्यूब चैनल हेल्ट टिप्स इन हिंदे में आपका स्वागत है आज हम आपको बताएंगे मानसून में आई इंफेक्शन से बचने के कुछ घरेलू उपाए लेकिन दोस्तो यदि आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज उचे सब्सक्राइब कर लिए ताकि आप हमारे दुआरा दी गई हर जानकारी से अपडेट होते रहे दोस्तो बानसून में भारिस का लुफ्त लेने के दोरान अपनी आँखों की शुरक्षा को लेकर लापरवाही ना बरते क्योंकि इस से आपकी आँखों में इन लेकिन इफेक्टिव टिप्स के बारे में नमबर एक आँखों संबंदी अधिकांश बिमारी गंदे हातों से बार बार आँखों को छूने मलने से होती है इसलिए आँखों को संक्रमन से बचाने के लिए छूने से पहले हाथ जरूर धोले नमबर दो, आखों को मले नहीं क्योंकि इससे संक्रमन हो सकता है इसके बजाए आखों को पोचने के लिए डिस्पोजेबल वाइफ्स इस्तमाल करें नमबर तीन, बारिस में भीगने से बचें और हमेशा रेन गियर, रेन कोट पहने या छाता अपने पास रखें नमबर चार, आखों में अगर खुजली, जलन हो रही हो, या आख लाल हो गई हो, या अन्य किसी परकार की समस्या हो, तो कॉंटेक्ट लेन्स का इस्तमाल ना करें नमबर पांच, आखों के आसपास के हिस्सों पर एकस्पायर हो चुके मेकप उतपाद ना लगाएं अगर आपके द्वारा कॉंटेक्ट लेन्स का इस्तमाल किया जाता है, तो अपना सॉलूशन या कंटेनर किसी दूसरे के साथ साजा ना करें नमबर च्छे, अपने इस्तमाल में आने वाले नीजी प्रोडेक्ट को दूसरों के साथ साजा ना करें जैसे रुमाल, संग्लास और कॉंटेक्ट लैंस आदी इसे संक्रमन होने की ज़्यादा असंका रहती है तो दोस्तों ये थे कुछ इजी स्टैप्स मानसून के मुसम में अपनी आखों को संक्रमन से बचाने के लिए आपको ये टिप्स कैसे लगे आप हमें जरूर बताएं हम नई नई जानकारिया अब तक पहुचाते रहें इसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना तथा वीडियो को लाइक वे शेयर करना ना भूले इसके अलावा दोस्तों यदि आप किसी खास विशे पर कोई जानकारी चाहते है या आपके पास कोई सुझा हुए तो वह भी आप हमारे साथ शेयर कर सकते हैं धन्यवाद